हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani group की। और ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है। हेडलाइन को देख सकते हैं कि eight FPIs to settle matter with SEBI for alleged violence in Adani stocks report. और यहाँ पर जो है पहले तो इसको हम हिंदी में कन्वर्ट कर कर देखेंगे ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। कल ही इसके ऊपर हमने बात की थी, वो वीडियो कल की नहीं देखी तो इससे पहले की वीडियो है दोस्तों, वो ज़रूर देखें आप। साथ साथ सात से आठ महीने पहले भी हमने एक चर्चा की थी, मैंने एक कम्युनिटी, कम्युनिटी जो पोस्ट है वहाँ पर जो है पोस्ट डाली थी कि मुझे इनकी जो है आशंका हो मतलब कि लग रही थी कि ऐसा हो सकता है, और एक हिंट दिया था। और अभी भी हमारे कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर आप जाइए, वहाँ पर अभी भी एक हिंट दिया है, तो हो सकता है ऐसा, मतलब कि इसके ऊपर भी हम बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन हमारे कम्युनिटी पोस्ट आप ज़रूर देखें आज की। तो पहले तो इस Report को इंग्लिश में हम आप देख सकते हैं, उसके बाद इसका हिंदी, हिंदी में हम ट्रांसलेट करेंगे। आज ही की Report है, इसको आप देख सकते हैं, और इसके क्या मायने रह सकते हैं, क्या हो सकता है, वो भी हम आगे देखेंगे। तो यहाँ तक की है ये पोस्ट। अब इसको हम गूगल के ज़रिए जो है हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं, और अगर ट्रांसलेशन के अंदर कुछ मतलब कि मिस्टेक हो तो उसका हमें पता नहीं, लेकिन शाम को इसके ऊपर वापस से हम चर्चा करेंगे। साथ साथ adani group के कई शेयरों के ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम एनालिसिस करते हैं। तो अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है adani group के अंदर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसी जानकारी के लिए। ऐसी जानकारी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि adani शेयरों में कथित उल्लंघन के लिए आठ fpi SEBI के साथ मामला सुलझाएंगे, Report. अब क्या है पूरा मामला ये आप यहाँ हम यहाँ पर देख लेते हैं कि the economic times की Report के अनुसार सूचीबद्ध adani संस्थाओं में से में अपने अंतिम लाभकारी मालिकों के बारे में जानकारी बनाए रखने और खुलासा करने में विफल रहने के लिए सेबी द्वारा चिन्हित तेरह विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों यानी कि fpi में से आठ जो है वो बाजार नियामक के साथ यानी कि सेबी की बात हो रही है, तो आठ जो है वो मतलब कि आठ F B I, F P I SEBI के साथ जो है उल्लंघन के मामलों को निपटाना चाह रहे हैं। Report में कहा गया है कि कानूनी प्रतिनिधियों Abdullah investment fund, Cresta fund, MGC fund, Asia investment corporation यानी कि और मॉरिशस और APMS investment fund, Elara India opportunity fund, Vespera fund और एलटीएस इन्वेस्टमेंट फंड ने सेबी के साथ कुल सोलह निपटान आदे, आवेदन है वो दायर किए हैं। सोलह निपटान आवेदन दायर किए हैं। I hope कि आप सब इसको समझ पा रहे होंगे। मामले से परिचित लोगों का हवाला देते हुए मामले से परिचित लोगों का हवाला देते हुए Report में कहा गया है कि कारण बताओ नोटिस फरवरी 2024 में जारी किए गए थे।
कहानी में उद्घृत लोगों ने कहा कि कई अन्य fpi जिनके पास अदाणी समूह की कंपनियों के शेयर भी है और जिन पर सेबी द्वारा उल्लंघन का आरोप लगाया गया था, तो निपटान आवेदन जमा करने की योजना वो बना रहे हैं। और ये मामला मुझे ऐसा लग रहा है कि जल्द ही जो है वो सुलझ सकता है, इसका जो है एक रिजल्ट जल्दी आ सकता है, अब ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं। कल ही हमने इसके ऊपर चर्चा की थी। और आगे देखते हैं कि मामला अक्टूबर 2020 का है, जब सेबी ने अदाणी समूह की कंपनियों की शेयरधारिता संरचनाओं की जांच शुरू की थी। ये कदम बाजार नियामकों की आंतरिक निगरानी प्रणाली द्वारा समूह की सूचीबद्ध संस्थाओं में कुछ विदेशी हिस्सेदारी की उच्च सांद्रता के बारे में चिंताओं को चिन्हित करने के बाद आया है। मुख्य सवाल ये था कि क्या ये विदेशी निवेशक प्रमोटरों के लिए प्रॉक्सी के रूप में काम कर रहे थे या वास्तविक सार्वजनिक शेयरधारक थे। तो मतलब कि ये एक जो है आ, मामला था। नियामक ने जांच के लिए कुल तेरह विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक यानी कि fpi की पहचान की, जिनमें पहले उल्लेखित आठ और पांच अन्य शामिल हैं। तो emerging India focus funds, E M resurgent fund, Polus global fund, new Leena investment और ओपल इन्वेस्टमेंट। हालांकि जांच रुक गई क्योंकि सेबी को इन fpi के अंतिम लाभकारी मालिकों और अदाणी समूह के साथ उनके संभावित संबंधों को निर्धारित करने के लिए संघर्ष करना पड़ा। तो ये जो है इसकी पूरी की पूरी Report है और इस Report की जो है तारीख और टाइम आप यहाँ पर देख सकते हैं। कल ही हमने इसके ऊपर चर्चा की थी, ये Report तो आज आई है और कल ही हमने काफ़ी इसके ऊपर रिसर्च की और मतलब कि आप वो वीडियो को देख सकते हैं। मतलब तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो है अब ये मामला जो है उसका एक रिज़ल्ट जो है एक जल्दी ही आ सकता है इसके अंदर। और शाम को वापस से डिटेल में भी इसके ऊपर चर्चा करेंगे। I think कि और भी यहाँ पर जो है इसके ऊपर कुछ मतलब कि अभी तो ये Report अभी अभी आई है, लेकिन और भी इसके अंदर जो है कुछ डिटेल्स आ सकती है। एंड मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये सेटलमेंट हो जाता है तो मतलब कि ये एक adani group के लिए अच्छा ही रह सकता है कहीं ना कहीं। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, और शाम को हम डिटेल में चर्चा चर्चा करेंगे कई adani group के शेयरों के ऊपर। तो तब तक के लिए अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ साथ शेयर भी जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, वो भी वो भी चाहे तो आप देख सकते हैं। उसके अंदर भी ऐसे स्टॉक शेयर करते हैं जिसके अंदर हम आ, आने वाले समय में तेज़ी की जो शेयर के अंदर पॉसिबिलिटी होती है ऐसे स्टॉक शेयर करते हैं। तो हमारे चैनल को विजिट ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको अच्छा लगे तो। और आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.